सभी को नमस्कार। आज हम लोग बात करेंगे BharatVibhajan के बारे में। BharatVibhajan के बारे में बात करने से पहले दो तीन तथ्यों के बारे में जानकारी आवश्यक है। इन तथ्यों के बारे में अगर आप जान जाएंगे तो भारत पाक विभाजन को सॉरी BharatVibhajan को समझने में सहूलियत होगी। पहली चीज़ तो देसी रियासतें हैं। देसी रियासतें वे रियासतें थीं जो पूर्ण रूप से ब्रिटिश नियंत्रण में नहीं थी, या तो आंशिक रूप में थी या उनको बहुत अधिक स्वतंत्रता थी, लेकिन पूर्ण रूप से उन पर ब्रिटिश नियंत्रण नहीं था। कुछ समझौते उन्होंने ब्रिटिश सम्राट से या ब्रिटिश क्राउन से किए हुए थे, लेकिन वो पूर्ण नियंत्रण में एक तरीके से नहीं थे। और जो ब्रिटिश भारतीय क्षेत्र था उससे उनको कुछ उन्मुक्तियाँ प्राप्त हुई थी। दूसरा है CabinetMission. CabinetMission एक दल है जिसे कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने भारत में भेजा था। भारत की स्वतंत्रता की भारत को स्वतंत्रता देने की प्रक्रिया निर्धारित करने के लिए और किस प्रकार से वहाँ पर अंतरिम सरकार बनाई जाए, इन सब चीज़ों को निर्धारित करने के लिए CabinetMision क्लीमेंट एटली की ओर से भारत भेजा गया था, जिसमें तीन सदस्य थे। और इस दल ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता एवं मुस्लिम लीग के नेताओं से बातचीत की और तत्पश्चात अपना एक प्रस्ताव प्रस्तुत किया। तो इस दल को CabinetMision के नाम से जाना जाता है। एक और चीज़ है प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस। जब CabinetMision की बात मुस्लिम लीग ने नहीं मानी तो और उनको ये लगा कि CabinetMision और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता मुस्लिम लीग को बेवकूफ़ बना रहे हैं, तो उन्होंने प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस मनाने का निर्णय लिया। और इसके पीछे उनका ये उद्देश्य था कि वो जो ब्रिटिश हुकूमत के लोग थे यहाँ पर भारत में और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लोग थे, उनको ये दिखाना चाहते थे कि मुस्लिम एक नए राष्ट्र के निर्माण के लिए पाकिस्तान के रूप में उसके लिए कहाँ तक जा सकते हैं। तो ये था प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस। और चौथी चीज़ है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम से ही, जो कि ब्रिटिश संसद में पारित किया गया, भारत की स्वतंत्रता का मार्ग प्रशस्त हुआ। तो ये चार चीज़ें हैं और इसमें बहुत ही संक्षिप्त रूप में मुख्य मुख्य चीज़ें बताई जाएंगी और ये BharatVibhajan की केवल आउटलाइन है। विस्तृत अध्ययन के लिए आप किताबों का सहारा ले सकते हैं।
अंत में कुछ पेपर क्लिपिंग्स दी गई है जिससे आप कुछ पॉइंट्स को नोट कर सकती हैं, ये आपके लिए लाभदायक होगा। तो अंत तक वीडियो को अवश्य देखें। तो हम पुनः प्रारंभ करते हैं। BharatVibhajan की नींव 1920 से 1932 के दौरान भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के तहत ही पड़ गई थी। अर्थात 1920 से 1932 का भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन का जो कालखंड था उसी में BharatVibhajan की नींव पड़ गई थी। धीरे धीरे मुस्लिम लीग मजबूत होती चली गई और यह खुलकर बात सामने आने लगी कि मुस्लिम लीग का उद्देश्य न केवल मुसलमानों के हितों का संरक्षण है, बल्कि ऐसा प्रतीत होने लगा कि वो किसी भी हालत में पाकिस्तान नाम के एक नए राष्ट्र का निर्माण चाहती है। पहली बार पाकिस्तान की मांग अल्लामा इकबाल ने 1930 में मुस्लिम लीग के एक अधिवेशन के दौरान की थी। ये अधिवेशन इलाहाबाद में हुआ था और 1930 में ही मोहम्मद अली जिन्ना ने अल्पसंख्यकों को अपने विश्वास में ले लिया था और उन्होंने ये बात कही कि कांग्रेस मुस्लिम हितों की अनदेखी कर रही है। दूसरी ओर गांधी जी और हिंदू महासभा BharatVibhajan के पक्ष में नहीं थे। आगे बढ़ते हैं। 1933 में कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक एक छात्र थे, उनका नाम था चौधरी रहमत अली। उन्होंने एक पत्र लिखा था और उस पत्र में उन्होंने पहली बार पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया और ये कहा जाता है कि जो पाकिस्तान के सभी प्रोविंस हैं उनको, उनके नामों को लेते हुए इस, ये शब्द उनके विचार में आया था। 1940 में मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने एक ज़ोरदार भाषण दिया और उसमें उन्होंने ये कहा कि हमें एक मुस्लिम राष्ट्र चाहिए। फिर जब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होने को हुआ और समाप्त हो भी गया तो द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त होते होते ब्रिटेन की आर्थिक स्थिति काफ़ी ख़राब हो गई थी और इतनी ख़राब हो गई थी कि वो बहुत दूर तक अपने उपनिवेशों को संभाल पाने में सक्षम नहीं था। और उन्नीस सौ सैंतालीस के काफ़ी पहले से ही ये लक्षण दिखने लगे थे कि अब ब्रिटिशर्स भारत को मुक्त करना चाह रहे हैं या मुक्त करने की सोच रहे हैं, या ये बातें उन लोगों के दिमाग में चल रही हैं। और एक चुनाव उसी समय ब्रिटेन में आसन्न था और उस चुनाव से पहले ही ब्रिटेन की लेबर पार्टी ने ये कहा था कि अगर इस चुनाव के उपरांत ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार बनती है तो भारत को आज़ाद कर दिया जाएगा। और इत्तेफाक से लेबर पार्टी की सरकार बनी, क्लेमेंट एटली प्रधानमंत्री बने और अपने वादे के अनुसार उन्होंने मार्च 1946 में CabinetMission भारत भेजा, इस बात का पता लगाने के लिए कि भारत को स्वतंत्रता देने की क्या प्रक्रिया हो सकती है, सत्ता हस्तांतरण की क्या प्रक्रिया हो सकती है।
लेकिन भारत को सत्ता हस्तांतरण करने के संबंध में CabinetMission एक निर्णय पर पहुंच भी गया। पहले मुस्लिम लीग ने CabinetMission के प्रस्तावों को मान लिया था, किंतु बाद में वो इसे मुकर गए। जवाहरलाल नेहरू ने उसी में कुछ इस प्रकार की बातें कह दी थी कि CabinetMission के कुछ एक प्रस्तावों को मानने के लिए कांग्रेस भविष्य में बाध्य नहीं है। तो इससे एक शक पैदा हो गया मोहम्मद अली जिन्ना के मन में और उन्होंने कहा कि जब कांग्रेस की अभी ये हालत है तो बाद में ये क्या करेगी, और उन्होंने CabinetMission के सारे प्रस्तावों को मानने से इनकार कर दिया और 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस का आह्वान किया। इस आह्वान से भीषण नरसंहार हुए कलकत्ता में, नोआखाली में, अन्य राज्यों में, बाद में ये बिहार तक भी फैल गया। और कलकत्ता में तो कहा जाता है कि लगभग पचास हज़ार हिंदू मारे गए। नोआखाली में भी बहुत भीषण नरसंहार हुआ। काफ़ी मशक्क़त के बाद ये नरसंहार थमे और ऐसा माना जाता है कि इसमें तत्कालीन बंगाल के मुख्यमंत्री सोहरावर्दी की भी कुछ भूमिका थी। बाद में जो ब्रिटिश प्रतिनिधि थे वहाँ पर बंगाल में, उनको इसके लिए काफ़ी लानत मलानत झेलनी पड़ी थी। अंततः ये हुआ कि प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस में भीषण नरसंहार हुआ, जिसमें ज़्यादातर हिंदू और सिख मारे गए। लेकिन मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को जो हड़ताल बुलाई थी, उसमें उनका मुख्य मुद्दा था कांग्रेस कैबिनेट का बहिष्कार एवं मुस्लिम राष्ट्र की मांग। वो बिल्कुल सतह पर आ गई। इसी बीच गांधी जी ने जिन्ना के समक्ष ये प्रस्ताव रखा कि जिन्ना ही प्रधानमंत्री बन जाए। गांधी जी के दिमाग में ये था कि यदि जिन्ना ही प्रधानमंत्री बन जाएंगे तो BharatVibhajan टल जाएगा, लेकिन जिन्ना ने ये बात भी नहीं मानी। और फिर इसी बीच फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली ने घोषणा की कि ब्रिटेन जून 1948 तक भारत का शासन छोड़ देगा। लेकिन अब यहाँ पर यह ध्यान रखने योग्य है, जून 1948 तक। लेकिन चूंकि प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस में नोआखाली और अन्य जगहों पर इतने भीषण सांप्रदायिक दंगे हो चुके थे कि लोग डरे हुए थे और भारत को स्वतंत्रता देने का निर्णय और पहले करना पड़ा।
इसी बीच मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में वायसराय बनकर आए लॉर्ड माउंटबेटन। उन्होंने कांग्रेस और मुस्लिम लीग के नेताओं से बातचीत की और इस निर्णय पर पहुँचे कि भारत स्वतंत्र होगा और उसका विभाजन भी होगा, लेकिन भारत का विभाजन धर्म के आधार पर नहीं, हिंदू मुस्लिम के आधार पर नहीं, बल्कि द्विराष्ट्र सिद्धांत के आधार पर होगा, अर्थात दो राष्ट्र बनेंगे। यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि कई प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा जाता है। भारत का विभाजन किस आधार पर हुआ, तो उसका उत्तर होगा द्विराष्ट्र सिद्धांत। एक और प्रश्न प्रायः पूछा जाता है कि जब भारत को स्वतंत्रता दी गई उस समय भारत के उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे, तो उसका उत्तर है क्लीमेंट एटली। और हम पुनः इस पर आते हैं BharatVibhajan पर। भारत और पाकिस्तान के स्वाधीन होने की घोषणा 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को पुनः की गई और इसी क्रम में 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश संसद द्वारा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पास किया गया और इसी से भारत के स्वतंत्र होने और BharatVibhajan के भी होने की नींव पूरी तरीके से पुख्ता हो जाती है। अब BharatVibhajan हुआ, भारत एक राष्ट्र था, मुख्य राष्ट्र था, वो आज भी है, उसमें से निकल करके एक पाकिस्तान नाम का अलग राष्ट्र बना और तत्कालीन पाकिस्तान में आधुनिक पाकिस्तान एवं आधुनिक बांग्लादेश, जो कि उस समय पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था, ये दो मुख्य भूखंड थे। देसी रियासतें भी भारतीय क्षेत्र में लगभग साढ़े पाँच सौ के आसपास थी। इन देसी रियासतों को ये छूट दी गई कि वे चाहें तो स्वतंत्र रह सकती हैं या भारत अथवा पाकिस्तान में किसी एक में विलय कर सकती हैं। और ये कहा गया कि ब्रिटिश सम्राट के साथ जो भी उनकी संधियां हैं वो समाप्त प्राय मानी जाएंगी। BharatVibhajan के उपरांत भी व्यापक पैमाने पर सांप्रदायिक दंगे हुए और ये दंगे दोनों ओर हुए। और इसके बारे में अगर आपको बहुत अच्छे से जानकारी जाननी हो तो एक बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक है फ्रीडम एट मिडनाइट, आज़ादी आधी रात की, डोमिनिक डोमिन डोमिनिक लापियर और लैरी कॉलिंस की बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है, आप इसको पढ़ सकते हैं, बिल्कुल सजीव चित्रण है। दोनों ओर के लोगों ने जो जहाँ पर मजबूत था विरोधी पक्ष को परेशान किया और इतना व्यापक दंगा था कि कुल लगभग एक करोड़ चौदह लाख प्रवासी शरणार्थियों में से लगभग पाँच लाख शरणार्थी मारे गए और दोनों पक्षों ने हत्या का जिम्मे हत्या का उत्तरदायित्व एक दूसरे पर डाला, लेकिन दोनों ने हिंसा की पराकाष्ठा की। यह भी भारतीय इतिहास में एक कलंक ही है।
पुनः हम आते हैं ये BharatVibhajan पर। तो हम लोग बात कर रहे थे देसी रियासतों की। तो देसी रियासतों को ये छूट दी गई कि वो भारत अथवा पाकिस्तान में किसी एक में मिल जाए या स्वतंत्र रह सकते हैं। तो जो भारतीय क्षेत्र की देसी रियासतें थीं उनकी संख्या लगभग साढ़े पाँच सौ के आसपास थी। उनमें से ज़्यादातर को बातचीत के माध्यम से, राजनयिक तरीके से अथवा दबाव डाल करके भारतीय क्षेत्र में मिला लिया गया। किंतु हैदराबाद, जूनागढ़ और कश्मीर के बारे में कुछ खास निर्णय नहीं हो पाया। अब स्वतंत्रता के बाद अर्थात पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद की कहानी आगे बढ़ती है। हैदराबाद के निज़ाम का स्वभाव थोड़ा दूसरे प्रकार का था, वो स्वतंत्र रहना चाहते थे, लेकिन एक पुलिस कार्यवाही के द्वारा हैदराबाद को भारत में शामिल कर लिया गया। जूनागढ़ के शासक मुसलमान थे और वहाँ की अधिकांश जनसंख्या हिंदू थी। जूनागढ़ को भी बाद में भारत में सम्मिलित कर लिया गया। कश्मीर की स्थिति जूनागढ़ से उलट थी, वहाँ अधिकांश जनसंख्या मुस्लिम थी और शासक वहाँ के हिंदू थे। ऐसा माना जाता है कि एक बार कश्मीर के शासक ने पाकिस्तान के समक्ष यह प्रस्ताव रखा था कि कश्मीर का विलय पाकिस्तान में होगा, और ऐसा भी माना जाता है कि दूरसंचार जैसे कुछ मुद्दे वो कश्मीर के पाकिस्तान नियंत्रित करता था। लेकिन ये सब बातें नहीं बन पाई और अंततः महाराजा ने यह निर्णय लिया कि कश्मीर को स्वतंत्र रखा जाएगा। ऐसा कहा जाता है कि वो कश्मीर को एशिया का स्विट्ज़रलैंड बनाना चाहते थे। इसके कुछ ही दिनों उपरांत पाकिस्तानी सरकार और पाकिस्तानी सेना समर्थित कबायली लश्करों ने, लश्कर का तात्पर्य समूह होता है, ये लगभग दस दस हज़ार के समूह में इन लोगों ने कश्मीर पर आक्रमण किया और कश्मीर तक पहुँचने ही वाले थे कि राजा ने भारत से सहायता मांगी और अंततः कश्मीर का भी भारत में विलय हुआ, विधिवत विलय हुआ। और यहीं से शुरुआत होती है भारत पाक कश्मीर संघर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस की और कश्मीर समस्या की भी। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि भारत का विभाजन एवं पाकिस्तानी कबायलियों का आक्रमण, जिसको कि पाकिस्तानी सेना का समर्थन प्राप्त था, ये दोनों ही कश्मीर समस्या एवं भारत पाक संघर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस की पृष्ठभूमि तैयार करते हैं। तो इस लेक्चर को हम यहीं पर समाप्त करते हैं और फिर अगले लेक्चर में हम लोग किसी दूसरे टॉपिक पर बात करेंगे। धन्यवाद।